अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं chicken Mandi की रेसिपी। तो इसके इंग्रेडिएंट्स है पुदी, पुदीना, कोथिमीर, टमाटे और हरी मिर्च। ये हरी मिर्च है और यहाँ पे है प्याज और ये है काजू, बादाम, किशमिश और ये है लौंग, इलायची, चक्का और ये है chicken masala and black pepper powder, दो नींबू और धनिया ज़ीरा। ये थोड़ा सा भुने हैं और ये है घी। ये है बासमती चावल, इसे हम भिगा के रखना है। और ये है चिकन। तो चलिए रेसिपी सीखते हैं। नेक्स्ट एक भगोने में टमाटे, प्याज और एक लेग पीस डालें। तो एक्चुअली यहाँ पे हड्डियाँ डालना था, लेकिन हमारे पास हड्डियाँ अवेलेबल नहीं थे, इसीलिए हमने एक लेग पीस डाला है। और इसमें हमने डाला है नींबू और कोतमीर, पुदीना, लौंग, इलायची। तो आप देख सकते हो अब हम इसे बॉईल करना है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। इसमें ड्राइड लेमन डालना चाहिए, लेकिन हमारे पास ड्राइड लेमन अवेलेबल नहीं था, इसीलिए हमने हमने कच्चा लेमन डाला है। और हम इसमें डाल रहे हैं ऑयल। तो अब हम इसे अच्छे से बॉईल करेंगे। और यहाँ पे है मिर्ची, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट और हल्दी भी ऐड करेंगे इसमें। तो आप देख सकते हो हमने अदरक लहसुन डाल दिया है और हल्दी भी डाल चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से ऊपर नीचे हिलाएंगे। अब हम इसे बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमने चावल भिगो के रखे हैं, आप देख सकते हो बासमती चावल है। एंड नेक्स्ट ये है धनिया ज़ीरा पाउडर, जो हम थोड़ा सा भून के रखे हैं। और हम इसमें डालेंगे लौंग इलायची चक्का।
और हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा black pepper black pepper powder डालेंगे हम इसमें, काली मिर्च का पाउडर और काजू, बादाम, किशमिश भी डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ग्राइंड हो चुका है ये। इसमें ड्राइड लेमन डालना चाहिए, बट ड्राइड लेमन नहीं है हमारे पास, और टमाटर भी हमने ग्राइंड किया है। तो जो भी हमने ग्राइंड करके रखे थे, धनिया ज़ीरा पाउडर, काजू, बादाम, वो सब हम इस चिकन को लगाएँगे। इसमें हम चिकन मसाला भी लगाएँगे इस चिकन में। और हम इस चिकन में लगा रहे हैं नमक, मिर्ची मिर्ची भी हम डाल रहे हैं। हमने इस चिकन में धनिया ज़ीरा पाउडर का पाउडर और चिकन मसाला, नमक, मिर्ची डाल चुके हैं, लगा चुके हैं इस चिकन को। एंड नेक्स्ट है, तवे पे हमने तेल डाला है और इस पे हम डाल रहे हैं काजू, बादाम, किशमिश। ये गार्निशिंग करने के लिए हमने थोड़ा सा फ्राई कर रहे हैं। तो हमारे ये काजू, बादाम, किशमिश हमने फ्राई कर चुके हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो नेक्स्ट है, एक बड़ा भगोना लेना चाहिए और हम उसमें डालेंगे तेल। टू टेबलस्पून तेल डालेंगे। और उसमें हम डाल रहे हैं प्याज। प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे हम, लाइट ब्राउन कलर आए तक।
एंड हम इसमें अब ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और लौंग इलायची हमने इसमें डाला है। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो का पेस्ट जो हमने ग्राइंड करके रखा था टमाटोज़ को। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो भी हम कट करके रखे थे ग्रीन चिली, हरी मिर्च, वो डालेंगे, वो भी डालें। नेक्स्ट हम इसमें डाल रहे हैं धनिया ज़ीरा पाउडर। भी ग्राइंड करके रखे थे हम धनिया ज़ीरा पाउडर, वो डाले हैं हम इसमें। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डाल रहे हैं पुदीना और कोथिमीर। कोथिमीर पुदीना हमने डाल लिया है इसमें। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे पानी। अब फ़िलहाल थोड़ा पानी ही काफ़ी है, बाद में हम ज़्यादा पानी लेंगे। और ये है लाल मिर्च और नमक थोड़ा सा। तो जो भी हमने बॉईल करने रखा था उसका शेरवा है ये, क्योंकि चिकन का टेस्ट आने के लिए ऐसा करते हैं। तो हमने खाने में मिला के खाने के लिए थोड़ा सा निकाल लिया है और आप देख सकते हो हम ये हमने एक के जी को डेढ़ के जी पानी डाला है इसमें। तो आप देख सकते हो।
तो हमने यहाँ पे एक ग्रिल रखा है स्ट्रीम स्टीम करने के लिए चिकन को जो भी हमने मसाला ऐड करके रखा था, आप देख सकते हो। अब हम इस पर रखेंगे। तो हमने स्टीम करने के लिए यहाँ पे अपना चिकन के लेग पीसेस जो भी है वो हमने इस पर रख दिया है और इस पर हमने तो इस पर हमने डाल दिया है ढक्कन। तो थोड़ी देर से निकालेंगे। तो आप देख सकते हो ये ऑलमोस्ट नीचे का पानी कैसा बॉईल हो रहा है और ऊपर चिकन ऑलमोस्ट स्टीम हो चुका है। तो ये जो भी बॉईल हो रहा है उसमें हम ऐड करेंगे हमारा बासमती चावल, जो भी हम धो के रखे थे वो हम ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें चावल डाल चुके हैं। तो अब हम चावल को पकाएंगे। इसके ऊपर ढक्कन डाल डाल चुके हैं। अब हम चिकन को फ्राई करेंगे तवे पे। तेल डाल के आप देख सकते हो इस तरह से। और हमारा फ्राइड चिकन तैयार है। ये जो है हमारा चिकन फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हो। तो हमने अब दम पे रखा है खाने को। तो नीचे तवा रखने से दाग नहीं लगता खाना। तो आप देख सकते हो हमारा मंडी तैयार है, राइस बन चुका है। अब हम इसमें लास्ट में घी ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हो हम इसमें घी डाल चुके हैं और हम गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा काजू, बादाम, किशमिश डाले हैं। अब हम इसे एक बड़ी प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हो हमारी chicken Mandi तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो please like, share, comment and subscribe.